असलम लेकूं मैं हूँ नादिया तन्वीर और आप देख रहे हैं All About Baking by Nadia तन्वीर तो जनाब ये मैं ने बनाया था इसको अलमन प्रालीन इसको कहते हैं चुट वर्टे के डंडा ले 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 कोई भी चीज ले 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 उसे क्रश कर लो यह आपका बन जाता है अच्छा यह आइस क्रीम केक की फ्रॉस्टिंग बहुत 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 है आप लोग घर में बनाना आपको मज़ा आजाएगा रेस्पी मैं शॉर्ट बना के इसके साथ ही डाल दूगी अपलोड कर दूगी आपने देख लेना ठीक है जैसे वीडियो अपलोड होगी शोट भी अपलोड हो जाएगा ओके चले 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 आप कंटिन्यू करते हैं अपनी वीडियो कलके मैंने केक साथ को बनाने दिखाय थे ना अब बाकी फिर मैंने यह सेकंड कर लिया था ठीक है कैरमल मैंने अल्रडी बिनाना सिखाया है तो मैं वीडियो के एंड पर बस आपको शुगर मेल्ट करना दिखा दूगी किस तरह से शुगर मेल्ट होती है मुझे बड़े मेसेज आते हैं कि ना दिया हमारी शुगर जो है ना उसके वह बन जाते हैं कैक कितना खुब सुर्ड़ टेक्स्टिर है तनी खुश्भू आ रही थी केक में से आपके सामने में हर काम किया आप देखे मेरे और के केक हैं लेकि मैं कभी कुछ भी नहीं चिपाती है आप लोगों से कि आप लोग भी इतनी बस्ट केक मिना और मुझे अच्छा लगएग तोटल पांच लेयर जाएंगी तो तीन चार पांच और यह दूसरे वाले की भी पांच ही महरे पास आगई यह देखें ठीक है आपने देख लिए ना मैं दोडो स्पॉंच पांच बनाया थे दोडो को मैंने कट करके उनको चार बना दिया पर जो एक था उसको कट करके एक पांच लेयर मार पास बन गई अब यह मैं लोटस की बोटल खोल रही है लोटस इतना महंगा हो गया है सची दोजार से कम तो बोटल ही नहीं मिल रही कोई मेहाल से 400 ग्राम वाली 2200 की यह 2000 रुपे की है देखो कोई हाल है इतनी महंगा ही होगी यह बंदा किते चला जाए अ ऑफतारी का पीर की नहीं में नगा है है अज है को आज ही जौइन एक भूंच की उगा हो कर सकते हो लिया देखारी estou डाना दोगा है कि बहुँ और गठाटारी का बांखिए देखारी का टाइम जो आफ लेगा पर ओर पार दुखा ने का दॉन्टारीए और खाया रही नही आपको मेरा मेसिज नहीं मिलता है नहीं पैकी खान मुझे मिलता है आप तो बहुत पुरानी हो हमारी यूट्यूब फैमिली मेंबर अच्छा जी नूर जहां अब्दुल्ला है इन्होंने का नादिया आप केको कैसे फ्रिज में और फ्रीजर में रखते हो मैं बताती है नूर करें उसमें एक चमच वनी लाइसेंस डाल देना बड़ा अच्छा आपका सोकिंग सिरफ बन जाता है ठीक हो गया अच्छा जी नूर जहां मैं पता क्या करती हूं केक्स को मैंने क्लिंग रैप करके मैं उसे फ्रीजर में रख देती हूं अराम से मैंने जब यूज करना और निकालती हूं काउंटर टॉप पे रखती हूं वो चिरिन चाल घंटों में नरम हो जाता हूं और अराम से इस्तमाल कर लेती हूं आप अपने केक्स पॉंच इसको कमस कम दो से तीन महीने भी फ्रीजर में रख सकते हूं फ्रिज में नहीं फ्रीजर में क्लिंग रैप करके बस पानी ना लगे उने ठीक हो गया अच्छा जी आईला खान के बहुत प्यारे मैसेज थे सर्वत बेक के ट्रिब्यून बेकर्स के केक्स बाय नजवा के और ये तो हमेशा ही बहुत प्यारे मैसेज करती हैं अच्छा जी निदा रूटीन के निदाने का नादिया में सॉस केरमल के अंदर मैंने डाला तोड़ा सा लोटस लोटस के ओपर मैंने डाला ये प्रलीन और जब आप ये के खाएंगे आपको बहुत मजाएगा आप लोग घर में डिजर्ट के ओपर बना के डालो वालनट प्रलीन होता है मेहाल से पीनर प्रलीन भी होता है और ये में इंस्टाग्राम पे बहुत जबर्दस्थ था बहुत अच्छा फाइदा अच्छा जी लुबना बतूल का भी बहुत प्यारा मेसेज होता है हमेशा शाहीन कोसर का बहुत दिनों बाद मेसेज आया थैंक्यू सो मेशाहीन कैसी यो आप बड़ दिनों बाद आपका मुझे मैसे यह भी मेरी वीडियो बहुत बहुत सारा प्यार बेटा आपके लिए और आप इतने अच्छे चेक बनाना और इंशाला देखती रहोगे ना आपको छुटी इससे बनाना आजएगा ठीक है बहुत सारा प्यार बेटी के लिए तो जणाब यह देखे साथ साथ हम बाते कर रहे करेंशन में आजाती हूँ वरना तो साथे साथे आपको बता है इतके केक होते हैं वहन से फलार बनाओ कलर बनाओ चलो जी गल्मुकाओ लेकिन नहीं फिर ही मैंने का चलो मैं अपनी यूट्यूब फैमली को दो तीन आइडियास दे दूगी तो इंशाला पिर हम इनकी सेजस में कहा था कि नादिया आप ना हमें अपनी यीद की रूटीन बताना कोई खास रूटीन ही होती हम तो बस यीद की नमाज पढ़के और वो शीर वगएरा खाके खाना खाना खाके चलो भी सब सो जाते हैं मैं भी सो जाती हैं कि सब रोजों के ठके भी होते हैं फिर होता है कि भाईयों के घर चले के बहुत अच्छा लगता है जैसे यहां पर मेरे सुस्राल है वहां चले चाहते हैं बड़ा मजा आता है तो इस तरह से होता है फिर एक दो दिन जादा बिज्जी होते हैं फैमिलीज में बंदा घूम पिर लेते हैं और खाने तो मैं काफी ब अपने चैनल के ना जिन्होंने बनानियों बना सकते हैं ठीक है मैं शॉर्ट बना के डाल दूँ क्योंकि हर चीज़ वीडियों डालना बड़ा मुश्किल है अच्छा जिन आप यह देखिए मैं किसरा स्क्रैपर फेरी हूं आपको मैं अपनी प्रफेशनल अथेंटिक रेस जबर्दस बनी है मुझे बहुत खुशी होती है तो मैं जोरूर फिर दिल से बनाती हूं आप लोगों के ठीक है तो आप लोगों ने भी ऐसे ऐसे बनाने ठीक है अब यह दूसरे वाला में आपके सामने कर ओए जना मैं थोड़ी से स्पीड बढ़ादी तो आपनी वीडिय स्किप करके देखने हैं फिर मेरा जो वीडियो तिया वेस्ट हो जाएगी इसलिए मैं कर फट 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 आपको यह दिखा दू ठीक है ना अच्छा जी इसके लावा और क्या बाते मैंने करनी थे मैंने कह था यूटी फैमिली को बताऊंगी भूल गई उफ लो इतनी चीज़ के उपर लगा के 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 उपर ही मिक्स कर लेती हैं तो वह देखें उससे भी कितना बहुतरीन काम हो जाता है अच्छा यह मैंने थोरा सा स्काइबलू सा केक बनाना था मैंने को डिफरेंट भी हो जगा दोनों वाइट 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 तो थामनेल में नजर भी नहीं को मैं नजर शर्ण देखाना वाइट काइवार वाइट वाइट कसाइफा इसमास के उप तो आपको पता कि कश्ट्माइजेशन होता है निया है स्टार्ड मून होता है मस्जिद बनाकर लगा देते हैं या कोई टॉपicios आपने एद मुबारा का टैग लगाना हो लगा लेते हैं ठीक है न वाकि अपकी अपनी सोच है कि मैं क्या करने चाहते हूं लेकि मैं परिसनली इत केक्स को ना पसंद करती हूं कि वो सिंपल और सॉफ्ट हो क्योंकि हरकोई फॉरन से खाता है तो अच्छा लगता है ठीक है ना तो यह देखे जिनाम हमारे दोनों हो गए केक रेड़ी ऐस उजल में ही लग गई थी उंगली फिर शुकरा मैंने स्क्रैपर पासित आप लोगों को बताई है बाकी रिटन भी मैंने लगा दूंगी और दूसरा यह के पुरा प्रोसेस आपने देखा है मैं यह करमल सॉस बना रही थी और जना मैंने ना जब उसके अंदर वह क्रीम और बटर एक किया ना तो मैं कैमरा ओन करना भूल गए होई इतना मुझे द आपने चमच नी चलाना ना चलाएं साड़ा साड़के सुआ हो जाना मैंने तो यह तो चिछाएं कि आप इसमें लाजमी चमच चलाएं बढ़ना क्या होगा कहीं से शुगर पक जाएगी कहीं से करवहत आजाएगी तो आपने इसको चलाते रहना है आमने यूट्यूब की वीडियो पे नी जाना आप यह भी तो कह सकते हो ना दिया उनकी वीडियो की बाद ना माने आपकी की सूशी में माने वही मैं आपको ठंटिक सिखा रही हूं अपने एक्स्पीरियंस सिखा रही हूं तो आपने चमच चलाते रहें अब यह देखो यह जो दूद मैंने रख अगर आपने करना है वरना अगर कंडेंस मिल्क से करना हो तो एक तिन लोग आपने और पानी लेके उसको मिक्स कर दोगे तो वह पतला सा कंडेंस मिल्क का आपका सीरप रेडी हो जाता है ठीक है अब यह देखो मैं नमक ना इसी स्टेच पर डाल दिया था अकसर लोग बाद म आपने जल्दी थी तो मैंने पहले ही डाल दिया कोई फरक नहीं पढ़ता उससे आपने अब यह देखो हम कौन थी मैं विश आपने मुझसे पुछा था ना आदिया में करम में बनाती है शुगर के सुने ऐसे ही बनते है देखो मेरे भी बन रहे है कोई मसला नहीं कोई पर बटर के ले लेने हैं और यह आपका कैनमल सॉस रेडी ठीक है जनाब यह थी आज की वीडियो कैसे लगी जरूर बताएगा दौा में याद रखेगा अला आफेज